दोस्तों, अगर आपका पैसा भी PACL India में जमा है तो आपके लिए खुशखबरी है, क्योंकि अब आपको पैसा मिलना शुरू हो गया है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, PACL का पैसा मिलना शुरू हो गया है और इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी आ गया है। अब आपका इंतज़ार ख़त्म हो गया है और अभी तक था कि बहुत दिनों पहले ही आवेदन हो गए थे, लगभग 2019 में ही लोगों ने आवेदन किया था और उसके बाद से कई चरणों में थोड़ा-थोड़ा पैसा दिया भी गया है, किंतु सबको नहीं मिला है, कुछ लोगों को मिला है, कुछ लोगों को नहीं मिला है। तो फाइनली एक बार फिर से पैसा मिलना शुरू हो गया है और जिन लोगों का पैसा रह गया था उनको फिर से मिलना शुरू हो गया है और जिन लोगों का पैसा रह गया था उनको अब मिलेगा। किंतु कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है और अगर आप इन बातों का ध्यान नहीं रखेंगे तो एक बार फिर से आपका पैसा फंस सकता है और आप पैसा लेने से रह सकते हैं। हो सकता है कि अगर आप ये गलती करते हैं तो आपको पैसा न मिल पाए। तो इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा, मैं पूरी जानकारी देने जा रहा हूँ कि आपको किन-किन चीज़ों का ध्यान रखना है ताकि आपको बिना किसी परेशानी के पैसा मिल जाए। तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं, पर उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर जरूर सेट करके रखिएगा, क्योंकि इस चैनल पर मैं ऐसे ही इन्फॉर्मेशन वाली वीडियोस लाता रहता हूँ। तो चलिए चलते हैं स्क्रीन पर और आपको लाइव में वो नोटिफिकेशन दिखाते हैं और साथ में बताते हैं कि नोटिफिकेशन में क्या-क्या बताया गया है और आपको क्या-क्या करना है, किन चीज़ों का ध्यान रखना है जिससे कि आपको पैसा मिलेगा और किसे पैसा मिलेगा किसे नहीं मिलेगा, क्योंकि सबको मिलेगा भी नहीं, कुछ लोगों को मिल चुका है, कुछ लोगों को अभी मिलेगा और बाकी जो लोग रहेंगे उनको फिर हो सकता है आने वाले समय में मिलेगा। इसलिए पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा, इसकी बिल्कुल मत करिएगा। तो चलिए चलते हैं स्क्रीन पर और आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन दिखाते हैं। ये मैंने अपना ब्राउज़र ओपन कर लिया है। अब यहाँ पर टाइप करेंगे PACL refund। ये मैंने टाइप कर लिया है, इसको सर्च करते हैं। ये देख सकते हैं वेबसाइट ओपन हो गई है। सबसे ऊपर वेबसाइट है तो इसी पर क्लिक कर देंगे। अब देख सकते हैं ये ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो गई है PACL की। अब यहाँ पर नोटिफिकेशन दिखाया जा रहा है, देख सकते हैं यहाँ पर अंग्रेजी में है और इधर हिंदी में भी देखने के लिए ऑप्शन दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। तो चलिए मैं आपको हिंदी में ही दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ जो पब्लिक नोटिस लिखा हुआ है वहाँ पर क्लिक here पर क्लिक कर देंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पर कई ऑप्शन आ गए हैं हिंदी इंग्लिश में और कई तारीखों का नोटिफिकेशन दिया हुआ है। तो ये जो नोटिफिकेशन आया हुआ है ये 25 सितंबर को आया हुआ है। उसके पहले भी अन्य तारीखों में भी नोटिफिकेशन आए हुए हैं, पर हमें अभी लेटेस्ट वाला देखना है। तो सबसे ऊपर जो लिखा हुआ है 25/9/2023 हिंदी, इसी पर क्लिक कर देंगे। देख सकते हैं डाउनलोड करने का ऑप्शन आ गया है, डाउनलोड अगेन इसी पर क्लिक कर देंगे। अब देख सकते हैं डाउनलोड हो चुका है, इसको ओपन करते हैं।
देख सकते हैं ये नोटिफिकेशन ओपन हो गया है। सार्वजनिक सूचना लिखा हुआ है, धन वापसी हेतु मूल प्रमाण पत्र प्रस्तुत किए जाने के संबंध में। देखिए यहाँ पर कुछ खास बातें हैं जो कि आपको ध्यान से पढ़नी है। सबसे पहली लाइन है, न्यायमूर्ति आर एम लोढ़ा समिति PACL के मामले से संबंधित ने उन पात्र निवेशकों के PACL के मूल रजिस्ट्रीकरण प्रमाण पत्र मंगाने का निर्णय लिया है जिनके दावे की रकम सत्रह हज़ार एक रुपये से उन्नीस हज़ार रुपये तक की है, जिनके आवेदनों का सफलतापूर्वक सत्यापन हो चुका है। तदनुसार पात्र निवेशकों को संदेश यानी कि एसएमएस के माध्यम से सूचना भेजी जाएगी, जिसमें उनसे PACL के मूल रजिस्ट्रीकरण प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने को कहा जाएगा। यानी कि यहाँ पर आपको एक विशेष देखने वाली बात यह है कि जो आपको पैसा रिफंड मिलने वाला है वो सत्रह हज़ार एक रुपये से उन्नीस हज़ार के बीच में अगर रहेगा तभी मिलेगा। अगर इससे कम होगा तो भी नहीं मिलेगा और इससे ज़्यादा होगा तो भी नहीं मिलेगा। तो ये आपको ध्यान रखना है। और एक चीज़ और है कि आपने जो आवेदन कर रखे हैं, यानी कि ये आवेदन हुए थे लगभग 2019 में और उसके बाद फिर कई बार भुगतान किया गया है अलग-अलग अमाउंट के हिसाब से, कभी पाँच हज़ार, कभी दस हज़ार, कभी पंद्रह हज़ार और अभी इस तरीके से अभी सत्रह हज़ार एक रुपये से लेके और उन्नीस हज़ार तक के बीच का जिसका भी पैसा होगा उसको मिलेगा। तो जो आवेदन हुए थे और सही थे, सत्यापित हो चुके हैं, यानी वेरीफाई हो चुके हैं कि सब कुछ सही है, सिर्फ उनको पैसा मिलेगा। अगर गलत है तो वहाँ पर आपको सही करने का ऑप्शन मिल जाएगा, स्टेटस जब चेक करेंगे तो वहाँ से आपने सही कर दिया होगा, क्योंकि आवेदन हुए काफ़ी दिन हो गए हैं। तो जिन आवेदनों का सत्यापन हो चुका है उन्हें ये मैसेज भेजा जाएगा और ये मैसेज मिलना भी शुरू हो गया है लोगों को, बहुत से लोगों को मैसेज मिल भी गया है। और मैसेज में बताया गया है आपका जो सर्टिफिकेट है PACL का, यानी कि जो बॉन्ड पैसे जमा करने का जो सर्टिफिकेट होता है वो आपको भेजना है। और नीचे देख सकते हैं कि लिखा हुआ है, एड्रेस भी लिखा हुआ है। PACL के जिन निवेशकों को समिति की ओर से ऐसा संदेश प्राप्त हो जिसमें उनसे PACL द्वारा जारी किए गए मूल प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने को कहा जाए, वे निवेशक कृपया अपने मूल प्रमाण पत्र रजिस्ट्री डाक स्पीड पोस्ट द्वारा इस पते पर भिजवा दें। यानी कि जिनको मैसेज मिलेगा सिर्फ उन्हें ही भेजना है। अगर आपको मैसेज नहीं मिल रहा है तो फिर आपको नहीं भेजना है, उसको संभाल के रखना है, कहीं और किसी को भी नहीं देना है, वरना आपको समस्या हो सकती है। अगर आपने जो आवेदन करते समय मोबाइल नंबर दिया होगा उस नंबर पर ही आपको ये मैसेज रिसीव होगा, जिसमें बताया जाएगा कि आपको अपना PACL का प्रमाण पत्र भेजना है डाक से। और उसके बाद देख सकते हैं निवेशक लिफाफे में केवल PACL के मूल प्रमाण पत्र ही भिजवाएं और लिफाफे पर प्रमाण पत्र संख्या अवश्य लिखी जाए।
एक लिफाफे में PACL का केवल एक मूल प्रमाण पत्र ही भिजवाया जाए। यानी कि आपको जो भेजना है तो उसमें एक लिफाफे में सिर्फ एक ही प्रमाण पत्र रखना है और लिफाफे के ऊपर में प्रमाण पत्र का नंबर ज़रूर लिख देना है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और जो इसको भेजने की डेट दी गई है वो है एक दस तेईस से इकतीस दस तेईस, यानी कि अक्टूबर भर में ही आपको देना है। इकतीस अक्टूबर तक के अंदर में ही आपको भेज देना है। आपको जैसे ही मैसेज मिलता है तुरंत आपको भेज देना है ताकि समय से वहाँ पर पहुँच जाए। अगर इकतीस के बाद में पहुँचेगा तो फिर वो एक्सेप्ट नहीं होगा और आपको पैसा नहीं मिलेगा। देख सकते हैं यहाँ पर बताया भी गया है। इसके अलावा निवेशकों को इस बात से आगाह किया जाता है कि वे PACL के रजिस्ट्रीकरण प्रमाण पत्रों की मूल प्रतियां किसी को भी न दें जब तक कि इस संबंध में उन्हें समिति की ओर से ऐसा संदेश प्राप्त न हो जाए जिसमें उनसे प्रमाण पत्र की मूल प्रतियां प्रस्तुत करने को कहा जाए। यानी कि अगर आपको मैसेज नहीं आता है तो फिर आपको अपना सर्टिफिकेट किसी को भी नहीं देना है, संभाल के उसको अपने पास रखना है। तो इस प्रकार से आप भी चाहें तो इस नोटिफिकेशन को आप खुद ही चेक कर सकते हैं और आपको जैसे ही मैसेज आता है तो तुरंत आपको इस पते पर आपको भेज देना है। ये देख सकते हैं एड्रेस लिखा हुआ है, जिस एड्रेस पर भेजना है। आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। तो इन सब बातों का ध्यान रख के आप अपना पैसा आसानी से पा सकते हैं। किंतु कुछ चीज़ें हैं जैसे कि जो सत्रह हज़ार एक रुपये से उन्नीस हज़ार तक का जो पेमेंट होगा, उसके अलावा जो है जैसे कि इसके नीचे का अमाउंट जो था उसका पेमेंट पहले हो चुका है, किंतु कई लोग ऐसे भी हैं जिनको पैसा नहीं मिला है तो उनको फ़िलहाल अभी पैसा मिलेगा भी नहीं। यानी कि अभी जो पैसा मिल रहा है वो सिर्फ सत्रह हज़ार एक रुपये से उन्नीस हज़ार तक के बीच में जिनका है उनको ही मिलेगा। उससे कम में अगर कोई रह गया है जिसको नहीं मिला है तो उसको अभी इंतज़ार करना पड़ेगा और कब मिलेगा उसका अभी कोई नोटिफिकेशन नहीं आया हुआ है, इसलिए उसकी जानकारी नहीं दिया जा सकता है। कुछ भी नहीं कहा जा सकता है कि जो बचे हुए लोग हैं उनको कब मिलेगा। और जब उन्नीस हज़ार तक की पेमेंट हो जाएगी तो हो सकता है इसके आगे का जो पैसा होगा वो फिर से मिलेगा। इसी तरह धीरे धीरे पैसा मिलता रहेगा। और PACL की जो कंपनियां हैं, एसेट्स जो है, वो भी नीलामी की प्रक्रिया ऐसा जानकारी में आया है कि शुरू हो गई है। तो जो पैसा कम पड़ेगा तो उसकी जो प्रॉपर्टी है उसको नीलाम करके यानी कि बेच के पैसा दिया जाएगा लोगों को। तो इसलिए प्रोसेस थोड़ा लंबा हो सकता है, किंतु धीरे धीरे पैसा मिलता रहेगा। तो आपको यही ध्यान रखना है कि अगर आप इस कैटेगरी में आते हैं यानी कि सत्रह हज़ार एक से उन्नीस हज़ार के बीच में, तो आपको जो बताया गया है उन चीज़ों का ध्यान रखना है और आपको अपना जो सर्टिफिकेट है वो आपको भेज देना है डाक से।
और उसके अलावा अगर आपको मैसेज नहीं आता है तो फिर आपको कहीं भी नहीं भेजना है, संभाल के अपने पास ही रखना है, किसी को देना भी नहीं है, वरना आप परेशानी में पड़ सकते हैं। अगर मैसेज आता है तभी आपको भेजना है। जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर भी ज़रूर करिएगा ताकि सबको ये जानकारी मिल सके। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट करके रखिएगा, क्योंकि इस प्रकार की बहुत सी जानकारियाँ आना अभी बाकी है। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।